इस वीडियो के साथ हम चालू कर रहे हैं tableau का एक project series sales insight के लिए। तो हम ऐसा एक tableau में dashboard बनाएंगे जिसमें एक कंपनी का सेल्स का डेटा है पर रीजन, पर प्रोडक्ट, पर कस्टमर। हम डिफरेंट बार चार्ट्स और रेवेन्यू ट्रेंड वगैरह बताएंगे। और ये project करने से आपको ओवरऑल एक इंटरेक्टिव विजुअलाइजेशन या तो फिर जिसको dashboard बोलते हैं वो हम tableau में हम उसको प्रोड्यूस करेंगे। अब tableau आपको सीखना है, अगर आपको डेटा एनालिसिस का करियर बनाना है, आजकल data analyst जॉब की डिमांड बहुत बढ़ गई है और अगर आपको उसका करियर बनाना है तो आइदर tableau या तो फिर Power BI या तो फिर साइसेंस, कोई भी एक BI टूल आपको आना ही चाहिए, ये तो मस्ट है। तो इसके लिए आपको ये project बहुत हेल्प करेगा। हम इस, इस project में बहुत सारे वीडियो हो गए जिसमें हम step by step data analysis बड़ी कंपनी में लोग कैसे करते हैं उसका हम देखेंगे। तो ये कोई आ, वो ऐसे रेगुलर tableau आप ट्यूटोरियल देखते हो ना, ऐसा नहीं है। वो ट्यूटोरियल देखने से इतना इफेक्टिव लर्निंग नहीं होता है, लेकिन आप जब project करते हो रियल लाइफ project, तो आपको एक आइडिया आता है कि आप अगर कंपनी में जॉब करने जाओगे एज ए data analyst तो बड़ी कंपनी में क्या होता है। अब ये कॉरपोरेट अंडरस्टैंडिंग आपको जो मिलती है वो इस project में मेरे को दो लोगों ने हेल्प की है। एक तो Hemanand Vadivel जो data analyst मैनेजर है एक UK की कंपनी में, उन्होंने ये सब सारा डेटा कलेक्ट किया, प्रेजेंटेशन वगैरह के साथ मेरे मेरी हेल्प की, तो thank you Hemanand, वो मेरे अच्छे दोस्त है। Kasim Bhatti top rated Upwork freelancer है जो भी डेटा एनालिस्ट के project करते हैं। ये दोनों बहुत ही एक्सपर्ट लोग हैं, उनको रियल लाइफ project का बहुत सारा नॉलेज है, मेरे को भी है। हम तीनों ने मिलकर ये सीरीज़ बनाई है। तो आप आप देख सकते हो कि एक कॉर्पोरेट स्टाइल का आपको एक टच मिलेगा इस project में। और इस project के लिए कोई भी प्री रिक्विजिट नहीं है, आपको कोई tableau वब्लू कुछ नहीं आना चाहिए, कोई भी बंदा इस project को देख सकता है, उसको tableau अंडरस्टैंड करना आ जाएगा ये project से। अब हम problem statement को देखते हैं। तो एक कंपनी है एटलिक हार्डवेयर करके, वो कंपनी हार्डवेयर पेरिफेरल सेल करने का बिजनेस करती है। तो उसके बहुत सारे कस्टमर्स है, ये बड़ी कंपनी है, उसके कुछ कस्टमर्स है जिसका नाम है search store, Nomad stores, Excel stores, और इन सब जो क्लाइंट है उनको वो हार्डवेयर इक्विपमेंट सप्लाई करती है। इसका हेडक्वार्टर है दिल्ली इंडिया में और पूरे इंडिया में उसका बिजनेस है, तो उसकी रीजनल डिस्ट्रिक्ट ऑफिसेस है। अब भविन पटेल इस कंपनी के सेल्स डायरेक्टर है और भविन पटेल को अभी एक चैलेंज आ रही है कि कंपनी बहुत बड़ी है, कंपनी के सेल्स डिक्लाइन हो रहे हैं और उनको पता नहीं चल रहा है कि ऐसा हो क्यों रहा है। जब कंपनी you know छोटी होती है ना, पंद्रह बीस लोगों की, तब तक मैनेज करना इजी होता है, लेकिन जब बड़ी होने लगती है ना तो टॉप लेवल के लोगों को पता नहीं चलता, क्योंकि इतना सारा मैनेज करना हार्ड हो जाता है। ट्रेडिशनली लोग एक्सेल फाइल वगैरह का यूज़ करते थे, लेकिन वो एफिशिएंट नहीं है।
आपके अगर हज़ार क्लाइंट है तो सारे क्लाइंट का एक्सेल में डेटा लाना, एक्सेल में एनालिसिस करना बहुत टीडियस होता है। तो भाविन पटेल को यही अभी प्रॉब्लम हो रही है कि वो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स को फ़ोन करते हैं सेल्स का हालत जानने के लिए, लेकिन मैनेजर लोगों की एक आदत होती है कि वो है ना रोज़ी पिक्चर पेंट करते हैं। मतलब अगर कुछ उनके पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में अगर सेल्स डिक्लाइन भी हो रहा है ना तो वो लोग बताएंगे नहीं अभी सब अच्छा चल रहा है। कई बार वो झूठ नहीं बोलेंगे लेकिन वो शुगर कोटिंग करेंगे, you know, तोड़ मरोड़ के ऐसी बात करेंगे ना, तो भाविन पटेल है उसको पता नहीं चल रहा है सेल्स डायरेक्टर को कि इंडिविजुअल रीजन में प्रॉब्लम कहाँ है, सेल्स डिक्लाइन क्यों हो रहे हैं, तो उनको बहुत तकलीफ हो रही है। और उनको फ्यूचर बिजनेस स्ट्रेटजी भी डिसाइड करनी है, तो वो फ्यूचर बिजनेस स्ट्रेटजी डिसाइड करने के लिए कौन से रीजन में डिस्काउंट देना है, कहाँ पे कॉस्ट कटिंग करना है, ये भी बहुत सारी दिक्कतें आ रही है। और जब भी वो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को बात करते हैं ना, वो सब उनको बड़ी बड़ी एक्सेल फाइल दे, दे देते हैं। अब एक्सेल फाइल इतनी सारी उसको एनालाइज करना मतलब इट्स डिफिकल्ट, राइट। और एक्सेल वैसे भी बोरिंग होता है, इतने सारे नंबर्स को देखो क्या एनालिसिस करोगे आप। तो यही सारा अभी भाविन पटेल के लिए यही सारा हेडेक हो रहा है। तो एज अ सेल्स डायरेक्टर वो डिसाइड नहीं कर पा रहे कि बिजनेस में चल क्या रहा है और हमें करना क्या है। तो वो यही चाहते हैं कि भाई आप मेरे को यार इतनी सारी एक्सेल फाइल मत दो यार, मेरे को क्यों मतलब इतनी मतलब सेवेंटी एक्सेल फाइल आपने दे दी, सिक्सटी नाइन एक्सेल फाइल, और मेरे को बता रहे हो यार, मेरे को सिंपल इनसाइट दो भाई, मेरे भाई मेरे को सिंपल इनसाइट दो। तो उनका ये विश है कि एक आपने कहावत सुनी होगी, a picture is worth thousand words. आप डिस्क्राइब करते रहो, इसके बजाय कोई विजुअलाइजेशन अच्छा, मतलब एक इंटरेक्टिव, जैसे अभी मैं tableau में दिखा रहा हूँ आपको, एक इंटरेक्टिव बड़ा सा बढ़िया वाला आप एक विजुअलाइजेशन दिखा दो, तो भाविन पटेल है ना, वो हर रोज़ अपने ऑफिस आएंगे और वो विजुअलाइजेशन पे ही उनको सारा आंसर मिल जाएगा कि भैया टॉप फाइव प्रोडक्ट्स कौन सी है, टॉप फाइव कस्टमर्स कौन से है, रीजन वाइज रेवेन्यू का ब्रेकडाउन क्या है, रेवेन्यू ट्रेंड कहाँ कैसा जा रहा है, राइट। तो ऐसा एक विजुअलाइजेशन होने से एक तो उनको किसी को कॉल नहीं करना पड़ेगा, आंसर्स इजीली मिल जाएंगे, और दूसरा ये कि ये सारा डेटा जो कंपनी का सॉफ्टवेयर है ना, उसके डेटाबेस के साथ प्लग इन रहता है। तो ये कोई मैनेजर आपको वर्बली बता नहीं रहा, ये रियल डेटा है। तो वो बोलते हैं ना कि data do not lie, data कभी झूठ नहीं बोलता। तो वो डेटा रियल आएगा और उनको रियल कॉन्क्रीट डिटेल आंसर मिलेंगे ये विजुअलाइजेशन होने से। तो इसलिए भाविन पटेल ने अब क्या किया है कि उन्होंने कुछ data analyst हायर करके ये विजुअलाइजेशन बोर्ड बनाना चालू किया। तो हम नेक्स्ट फ्यू वीडियोस में हम यही देखेंगे कि ये विजुअलाइजेशन बोर्ड कैसे बनाते हैं। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाऊंगा कि tableau में कैसे ये पूरा dashboard जो अभी हमने प्रीव्यू बताया, हम पूरा स्टेप बाय स्टेप बनाएंगे। बहुत ही मज़ा आने वाला है। मैं बोलता हूँ आपको इतना मज़ा आएगा इस project में और बहुत ही अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिलेगी। हम MySQL database का यूज़ करेंगे तो आपको थोड़ा बहुत MySQL का भी आइडिया आ जाएगा। मैं क्या करूँगा, MySQL में क्वेरी रन करके थोड़ा एनालिसिस करूँगा, बाद में सेम चीज़ tableau में करूँगा, तो आप कंपेयर भी कर सकते हो MySQL और tableau को कि क्या डिफरेंस होता है इन दोनों में, ठीक है। तो हम ये सभी करने वाले हैं, आप पूरी सीरीज़ ज़रूर से देखिए और नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैंने सारी लिंक दी है। मैंने हेमानंद के साथ ये सीरीज़ Power BI में भी बनाई है, तो आपको Power BI सीखना है तो उसकी भी लिंक नीचे है। और मैं सेम सीरीज़ अभी tableau में कर रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो में हम ये देखेंगे कि इस project का प्लानिंग कैसे करते हैं। एम्स ग्रिड करके कॉन्सेप्ट आता है project प्लानिंग में, जो बड़ी बड़ी कंपनी यूज़ करते हैं, हम वो देखेंगे। और हम डेटा डिस्कवरी कैसे होती है वो भी देखें। तो आप देखिए, देखते रहिए ये सीरीज़, और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो थम्स अप करके आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.